कश्यप गोत्र महर्षि कश्यप के ही वंशज होते हैं। ये उपनाम कश्यप राजपूत लगाते हैं। वे मूल रूप से शैव धर्म का पालन करते हैं। कश्यप शैव समाज का इतिहास बहुत प्राचीन है, क्योंकि सिंधु घाटी सभ्यताओं के जनक उनके पूर्वज रहे हैं। कश्यप राजपूत सिख धर्म, शैव और बौद्ध धर्म में पाए जाते हैं। कश्यप समाज का इतिहास हिंदू धार्मिक ग्रंथों के अनुसार इस वंश में पहले चक्रवर्ती सम्राट हिरण्याक्ष हुआ करते थे। सूर्यवंश, इक्ष्वाकु वंश और रघुवंश जो बाद में अलग हो गए, कश्यप वंश से उत्पन्न हुए हैं। राजपूतों में कश्यप गोत्र होता है। कश्यप राजपूत महर्षि कश्यप के वंशज होने के कारण ये कश्यप राजपूत उपनाम लगाते हैं। ये मूल रूप से शैव धर्म को मानते हैं। कश्यप ऋषि प्राचीन वैदिक ऋषियों में प्रमुख ऋषि हैं, जिनका उल्लेख एक बार अंग वेद में मिलता है। यह नाम अन्य संहिताओं में भी व्यापक रूप से मिलता है। उन्हें हमेशा धार्मिक और रहस्यमय चरित्र का बताया गया है। उनके द्वारा एक ब्राह्मण विश्वकर्मा भवन नामक का अभिषेक किया गया था। ब्राह्मणों ने कश्यप का जन्मेजय से संबंध बताया है। ब्राह्मण में प्रजापति को कश्यप कहा गया है। अब बात करें कश्यप गोत्र की कुलदेवी कौन होती हैं, तो कश्यप गोत्र की शुरुआत कश्यप ऋषि से हुई है। इसे पहला गोत्र माना जाता है। उसके बाद और भी कई ऋषियों के नाम पर गोत्र की शुरुआत हुई है। कश्यप ऋषि की पत्नी अदिति को कश्यप गोत्र की कुलदेवी माना जाता है। यह राजा दक्ष की पुत्री थी। राजा दक्ष ने अपनी सत्रह कन्याओं का विवाह कश्यप ऋषि से ही किया था, जिनमें अदिति सबसे बड़ी थी। कश्यप ऋषि की प्रथम पत्नी अदिति ही थी। अब बात करें कश्यप कौन होते हैं। कश्यप मूल रूप से ब्राह्मणों के आठ प्राथमिक गोत्रों में से एक है, जो कश्यप से लिया गया है। कश्यप राजपूत या कश्यप भारत में एक जाति है। उन्हें कभी-कभी कोस्याल या कांसिल्या भी कहा जाता है। कश्यप हिंदू धर्म में सबसे पुराने हैं। चंद्रवंश, सूर्यवंश और अग्निवंश जैसे सभी वंशज मूल रूप से कश्यप वंश से ही निकले हैं। महर्षि कश्यप वह ऋषि वह ऋषि हैं जिन्होंने देवताओं और राक्षसों दोनों को जन्म दिया है।